ओम नमस्षूआ है लर मादियो वेलकम टेमाले एन मोंक व्लोग और आज है एपिसोड टू सेकंड डे और आज हम जा रहे हैं तो उना ट्रैक टाइम हो रहा है सुबह के टाइम हो रहा है सुबह के पांच बजने में पांच मिनट है और सुबह सुबह ठंडे पानी से ना है पंदरा में स्टार्ट और रोशनी हो चुकी है पॉने चार बुस के पंदरे में पॉने पांच बजी रोशनी हो चुकी थी और बस जल दे हैं अब ट्रैक पर तो यहां से एंट्रे एंट्रेट फोट्रूम यहां तो अब ट्रैकिंग इस्टार्ट हो रही है अभी टाइम हो रहा है सुबह के पांच पर का 20 मिनट और ट्रैकिंग इसार्ट हो जी के च्छै किलोमेटर की ट्रैकिंग है तूनात की यह सब फैमिली मेंबर तो पांसो मीटर हुए होंगे हमें आई वे और पहला कैसे आए चाहे होएगा पांसो मीटर के बाद यहां पर बुग्याल पहला बुग्याल मिलेगा आपको पांसो मीटर पांस चैसो मीटर अने के बाद तो पहला कैला अश्पर मत आपको जो हिमाल है दिख रहा हूगा के नहीं दिख रहा होगा वहां पे उपहला अभी दिख रहा हूपर जाके और भी किलियर दिखेंगा और अभी इसलिए 500-600 मीटर हुआ है और कुछ लोग पीछे रहा गए हैं उनका बेट करते हैं आगे पर ओम जैया श्रक्रिक्ष्ना चतन्य अपर्भू नितनन्द श्री अध्वेत गदाधर श्रीवास अधिक अर्व भक्ताव रिंदाधुशा जाए। अगेन ही माल्या दिखा एक किलो बंटे हो चुकाई चनलते हैं और हिमाल्या दिखा सामने वो रहा हिमाल्या वाँ बहुत ए ब्यूटिफुल हिमाल्या फ्रॉम चोपतर ट्रैक तो दूप आ चुकी है और जो हिमाल्या है वहां पर भी दूप कितनी अच्छी लग रही है सुबह के और सुबह के हो रहे है टाइम 6 बच का 30 मिनट और बहुत ए ब्यूटिफुल व्यूव सामने के पहाड़ पूरी दूप आ रही है वह पूरी परवत शिंखला है हिमाल्या की पूरी यहां से लेके तिबत के दरना सब फैली हुई है यहां से तो सिफ च्या क्रीमट्र की ट्रैक है लेकिन अच्छे उच्छों के हालत प्रतली करते था यह अवला ट्रैक यह आपके फीजिकल आपको बहुत सब्सक्राइब करने आने से फडिये से बहुत स्ट्राइब म्यूंति हैं वाद इस सब्सक्राइब कर घूए तो यहां पर दोतएング चीछ की धान हो ओर है दिखेगा आप लोगों को और यहां से मंदिर भी आपको दिखना इस चार्ट हो जाएगा तो कैसे लग रहे है थी तुमना ट्रैक जाद मुश्किल है नहीं है लो बाई और बेनो बहुत अच्छा बोलना भी है कुछ है भाई यह बेनो कहला हुआ अधी कैसे लग रहे है तो बढ़िया लग रहा है इतना बढ़िया ट्रैक मेरा आम बात है यह मैं इसे पाड़ों में को जबाई व्यक्त आप रहता है क्योंकि मैं ट्रैबल करता रहता हुआ करा रहता है इसे पहले मैं क्षटैने को फहरे है को एक है झाल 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 तो फाइनली मंदीर आ चुका है और तुगनात मंदीर मेरे सामने है दर्शन कर रातों में आप लोगों को तुगनात मंदीर मेरे सामने है चलते हैं उपर तो फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं तुगनात मंदीर पर लेकिन तुगनात मंदीर का कपाड बंध है और करोना की वज़े से जब तक कि उतराखन के तरफ से नेक्स्ट गाइडलाइन नहीं आ जाती कि कब इसके कपाड खुलेंगे और कब मंदीर ओपन यह नया गेट बनाये हुआ है और सामने मंदीर दिख रहा होगा आपको तुगना जे कमंदिर पहले एंट्री होती थी वहाँ पिछे की साइड से लेकिन अब एंट्री साइड से हो रही है और यह नया गेट मंदिर बंद किया हुआ है अभी तुगना टैमपल तो मनदी के कपाट बंध है तो बहाद से दर्शन के हम लोगों ने और अगर आपको मंदी के दर्शन करने हैं तो मेरी पिछली तुगनात वीडियो को देखी यूटूब पे जो है यूट वीडियो देखिए और वीडियो में तुगनात के दर्शन करने को मिलेंगे आपको जो मेरी पिछली वीडियो में क्योंकि इस टाइम तो मैं दर्शन कर रहा पारा क्योंकि गेट बंध है करोना के वजह से और गाइड लाइन्स भी अभी जारी नहीं हुई है तो मैंने आपको सामे से दर्शन करवाए और अगर आपको दर्शन करने है शिवलिंक के तुगनात के अंदर से तो मेरी जो तुगनात की लाश्ट वीडियो डालेती जो मैंने लाश्ट ये वो से देख सकते हैं आप और मैं दिखा तो अभी सामने का विउ तो ये है ये रेलिंग अभी लगाई है इन्होंने मतलत इसे बोलते हैं जननत ये सब और ये रहा हरेश ये सुभाश और ये और यहां से चंदरशीला आराउंड एक किलो मिटर है और देखते हैं कितना टाइम लगता है जाने में तो अभी हम जा रहे हैं चंदरशीला ट्रैक पे जो के रावन हिहां से एक से डेड़ किलो मिटर का है और तुगनाद मंदेश मैंने दिखा दिया आप लोगों को मेरे पिशा रहे हैं सुभाश रोहन और कौन है ये हरीश न मैं उुटने छैड़ को आप लोगों कितना बाल बता है और की जाप gor पोगों किलो में जाने हैं डावोस마ट को अवे दिखाय तव।